Kia Seltos जो कि एक जबरदस्त गाड़ी है, नो डाउट, लुक्स अच्छे हैं, रोड प्रेजेंस काफ़ी अच्छी है, स्पेशियस कैबिन है, साइलेंट इंजन है, राइडिंग हैंडलिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कंफर्ट लेवल अच्छा है, लगभग सब कुछ मिल जाता है इस गाड़ी में, बेहतरीन फीचर्स मिल जाते हैं और माइलेज भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन लोगों को इस बात से कोई खास फर्क नहीं पड़ा। लॉन्च होते से ही इस गाड़ी का सेल्स फिगर आसमान छूने लगा। हर महीने आराम से इसकी 10 से पंद्रह हज़ार यूनिट्स बिक जाती थी। देखते ही देखते ये गाड़ी best selling SUV of India बन गई। लेकिन आज जब ग्लोबल एनसीएपी वालों ने इस गाड़ी का क्रैश टेस्ट किया तो ये गाड़ी उसमें कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। seltos ने क्रैश टेस्ट में एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 3 आउट ऑफ 5 स्टार्स जो कि एवरेज रेटिंग है, और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 2 आउट ऑफ 5 स्टार्स जो कि बेकार रेटिंग है, स्कोर की है। इसके अलावा इस गाड़ी की बॉडी शेल इंटीग्रिटी भी अनस्टेबल पाई गई है। वैसे तो seltos के जीटी लाइन के टॉप वेरिएंट में आपको फुली लोडेड फीचर्स मिल जाते हैं, लेकिन क्रैश टेस्ट में जिस वेरिएंट का क्रैश टेस्ट किया गया था उस वेरिएंट में ABS, dual airbags, EBD, seat belt pretensioner and seat belt reminder for driver and co driver जैसे फीचर्स दिए हुए थे। अगर मैं seltos में मिलने वाली मैक्सिमम सेफ्टी की बात करूं जो कि सिर्फ जीटी लाइन के टॉप वेरिएंट्स में मिलती है, तो इसमें स्टैंडर्ड सेफ्टी के अलावा जो मैंने अभी अभी आपको बताई थी, उसके अलावा 6 airbags, electronic stability program, hill hold control, vehicle stability management और ब्रेक असिस्ट जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं। लेकिन किसी भी एनसीएपी में गाड़ी के उस वेरिएंट का क्रैश टेस्ट किया जाता है जो सबसे ज़्यादा बिकता है या फिर कहें जिसमें स्टैंडर्ड सेफ्टी मिलती है। दिल्ली के ऑन रोड प्राइसेस के हिसाब से seltos 11 लाख से शुरू होकर साढ़े बीस लाख रुपए तक की मिलती है। इस प्राइस रेंज में मिलने वाली गाड़ियों से हर किसी को काफ़ी उम्मीदें होती हैं, खासकर सेफ्टी के मामले में। मेरा अंदाज़ा है कि हर किसी को, खासकर उन लोगों को जिन्होंने seltos को खरीदा, जो seltos के ओनर्स हैं, उन्हें इतनी उम्मीद तो होगी कि अगर इस गाड़ी का क्रैश टेस्ट कभी होता है तो वो कम से कम 4 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर करेगी। लेकिन seltos उन सब की उम्मीदों पर खरी नहीं उतर पाई। अब देखना यह है कि इसी सेगमेंट की जो दूसरी पॉपुलर गाड़ियां हैं जैसे कि Creta, Hector, Harrier, Jeep Compass, ये गाड़ियां एनसीएपी में कितना स्कोर करती हैं। तो चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।